तो गाइज आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं big e की हेल्थ अपडेट के बारे में। तो big e ने अपने ट्विटर हैंडल पर एक ट्वीट किया है जिसके अंदर उन्होंने अपनी हेल्थ अपडेट के बारे में बताया है। तो उन्होंने लिखा है कि for those desirous of an updates, my C one apparently is not healing optimally. I'll spend another four to six weeks in a brace in hope that I can avoid a fusion. तो यार वो अपने ट्वीट के अंदर कह रहे हैं कि मतलब ये नेक से रिलेटेड कुछ सी वन होता होगा जो कि प्रॉपर तरीके से ठीक नहीं हो रहा है, जिसकी वजह से उन्हें अभी चार से छः हफ्ते के लिए और रहना पड़ेगा। तो यार उम्मीद करते हैं कि big e जल्दी से ठीक हो जाएं और होप यार ये स्टोन कोल्ड स्टीव ऑस्टिन के साथ जो हुआ था वो big e के साथ ना हो और वो हमें जल्दी से रिंग के अंदर आकर एंटरटेन करते हुए नजर आएं। तो यार अब बात करते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू ई draft के बारे में। तो रेसलिंग ऑब्जर्वर की एक रिपोर्ट की माने तो इस साल समर स्लैम के बाद अगस्त में हमें डब्ल्यू डब्ल्यू ई draft देखने को मिल सकता है। अब बात करें समर स्लैम की तो तीस जुलाई को समर स्लैम होने वाला है, तो शायद अगस्त में हमें डब्ल्यू डब्ल्यू ई draft का आयोजन करते हुए नजर आ सकती है। खैर वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। वीडियो में इतना ही था। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को दबाना ताकि लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आप लोगों को सबसे पहले मिल जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।